हेलो दोस्तों, आज हम बात करें Colonial Approach और Historiography की। 19वीं शताब्दी के अधिकांश भाग के लिए औपनिवेशिक स्कूल ने भारत में एक उच्च स्थान पर कब्जा कर लिया। औपनिवेशिक दृष्टिकोण शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया गया है। एक औपनिवेशिक देशों के इतिहास से संबंधित है, जबकि दूसरा उन कार्यों को संदर्भित करता है जो वर्चस्व की औपनिवेशिक विचारधारा से प्रभावित थे। यह दूसरे अर्थ में है कि आज अधिकांश इतिहासकार औपनिवेशिक इतिहास लेखन के बारे में लिखते हैं। वास्तव में औपनिवेशिक अधिकारियों द्वारा औपनिवेशिक देशों के बारे में लिखने की प्रथा औपनिवेशिक शासन के प्रभुत्व और औचित्य की इच्छा से संबंधित थी। इसलिए इस तरह के अधिकांश ऐतिहासिक कार्यों में स्वदेशी समाज और संस्कृति की आलोचना हुई। साथ ही साथ पश्चिमी संस्कृति और मूल्यों और औपनिवेशिक साम्राज्यों की स्थापना करने वाले व्यक्तियों की महिमा की प्रशंसा की गई। James Mill, Mountstuart Elphinstone, Vincent Smith और कई अन्य लोगों द्वारा लिखे गए भारत के इतिहास औपनिवेशिक इतिहास लेखन की प्रवृत्ति के प्रासंगिक उदाहरण है। इन इतिहासकारों के अधिकांश कार्यों के लिए सामान्यतः कुछ विशेषताएं हैं, जैसे भारत का प्रत्ययवादी प्रतिनिधित्व, यह राय कि अंग्रेज भारत में एकता लाए, सामाजिक डार्विनवाद की धारणाएं, अंग्रेज खुद को मूल निवासियों से श्रेष्ठ और शासन के लिए सबसे योग्य मानते थे। भारत को एक स्थिर समाज के रूप में देखा गया जिसे अंग्रेजों से मार्गदर्शन की आवश्यकता थी, और विवादग्रस्त समाज में कानून व्यवस्था और शांति लाने के लिए Pax Britannica की स्थापना करना। तो ये था Chapter 2 का इंपॉर्टेंट टॉपिक Colonial Approach और Historiography. वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।